वेल, ये है यहाँ पे Redmi 10 smartphone. Well, ये नया Redmi 10 जो अभी नया 2022 में लॉन्च हुआ है और खास बात इसके अंदर ये है कि लगभग दस हजार रुपए के आसपास ये स्नैपड्रैगन 680 जैसा प्रोसेसर ले आता है। तो आखिर है कैसा फोन? क्या फोन के अंदर सब कुछ अच्छा है, कमाल का प्रोसेसर या प्रोसेसर ही सब कुछ होता है, या फिर दूसरी चीजें कैसी है, सबके बारे में बात करने वाली, प्रोज कॉन्स सबके बारे में बात करेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पे आपसे इसके प्रोसेसर जो कि स्नैपड्रैगन 680, जो कि देखा तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी अच्छा प्रोसेसर है। स्नैपड्रैगन 680 6 nm की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है और मैंने आपको बताया कि इसकी बैटरी लाइफ कमाल की देगा, यानी कि पावर कंजम्पशन जो रहता है चिपसेट का वो यहाँ पे काफी कम है और ये चीज का एडवांसमेंट आपको देखने को मिलेगा। यानी कि 680 अगर लगा है, जो कि ऑलरेडी अगर आप लोग को नहीं पता तो Redmi Note 11 के अंदर देखने को मिल रहा था, और देखा तो ये चीज उन्होंने सही करी, यानी कि प्राइस टू परफॉर्मेंस में जो स्नैपड्रैगन को जो चिप ला के दे रहे हैं वो यहाँ पे एक अच्छा काम इन्होंने यहाँ पे किया। इसके साथ ही दूसरा अच्छा काम किया रैम स्टोरेज के अंदर। सबसे पहले तो रैम स्टोरेज के अंदर UFS 2.2 स्टोरेज और LPDDR4X RAM डाली है। यस, ये रैम डाली है और 464 वर्जन रखा है इन्होंने और 6128 रखा है। ये चीज यहाँ पे काफी सॉलिड इन्होंने यहाँ पे रखी है, यानी कि कुछ चीजें यहाँ पे अच्छा काम कर रही है Redmi वाले, मतलब परफॉर्मेंस, रैम स्टोरेज का जो टाइप आपको देखने को मिल रहा है वो चीजें यहाँ पे काफी सॉलिड रखी गई है। इसके साथ ही एक और अच्छा काम है वो है इसकी बैटरी के अंदर 6000 mAh की बैटरी है जो कि काफी अच्छा है। और किसी को अगर एक बैटरी हैवी फोन चाहिए, यानी कि बड़ी बैटरी तो है ही, प्लस पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है और परफॉर्मेंस भी सही देखने को मिल रही है, तो उसमें आप अच्छा एक्सपीरियंस यहाँ पे आप ले सकते हैं। ये कुछ चीजें फोन के साथ काफी अच्छे तरीके से तालमेल बिठा रही है, काफी बढ़िया चीज है ये। लेकिन इसी के साथ ही बात करें 6000 mAh की बैटरी जो है यहाँ पे चार्जिंग को सपोर्ट करती है वो है 18 वॉट की, लेकिन बॉक्स के अंदर सिर्फ 10 वॉट का अडेप्टर है। 18 वॉट का मिल जाता तो मेरी तरफ से थोड़ा बेटर चीज होती, खैर वो चीज है। लेकिन अच्छा काम है कि टाइप सी पोर्ट है, वो यहाँ पे एक सही काम किया इन्होंने। इसके साथ ही बात किया तो यहाँ पे कोई यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन सेकेंडरी वाला जो माइक रहता है वो देखने को नहीं मिल रहा है, ना ही कोई आयर ब्लास्टर है, लेकिन हाँ हेडफोन जैक देखने को मिल रहा है। और एक जो चीज यहाँ पे मैं इंप्रूवमेंट चाहूंगा इस फोन के अंदर वो किया जाए इसके डिस्प्ले के अंदर। अभी फिलहाल एच डी प्लस वाला 60 हर्ट्ज का रेगुलर एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। मेरे हिसाब से दस हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पर फुल एच डी प्लस एक नॉर्म बन जाना चाहिए और फुल एच डी प्लस डिस्प्ले तो देखने को मिलना ही चाहिए। ये कुछ ऐसी चीजें जो बहुत ही ज्यादा बेसिक होती है, अगर करे तो और बेहतरीन चीज होगी। खैर लेकिन एच डी प्लस से मैं कहूंगा कि वाइड वन एल वन का सपोर्ट है और मैं कहूंगा एक एक्सेप्टेबल डिस्प्ले है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। अगर फुल एच डी स्क्रीन के साथ आता तो बहुत ही अच्छी चीज होती, तो वो चीज यहाँ पे मिसिंग है। इसके साथ ही Android 11 बेस्ड ऑन MIUI 13 है। अब MIUI 13 HD plus screen के अंदर अच्छे तरीके से चल जाता है, 680 प्रोसेसर उसको अच्छे तरीके से झेल लेता है और सभी टाइप की चीजें देखने को मिलती है। कुछ ब्लोटवेयर्स वगैरह आते हैं फोन के अंदर, उन्हें आप अनइंस्टॉल वगैरह कर सकते हैं, तो ये एक चीज है।
लेकिन फिलहाल के तौर पे देखा जाए तो काफी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज किया। लेकिन यहाँ पे मेरे कहने का मतलब ये है कि एग्जैक्टली Xiaomi के फोन में मैंने हमेशा ये देखा है कि जो महंगे फोन होते हैं वो अच्छे तरीके से चला लेते हैं MIUI को, बजट फोन उतने अच्छे तरीके से चला नहीं पाते। यहाँ पे एक तालमेल बिठाने की कोशिश की गई है जो कि चला पा रहा है क्योंकि प्रोसेसर उन्होंने यहाँ पे सही दिया तो वो एक अच्छा काम है। लेकिन MIUI में थोड़े से और इंप्रूवमेंट्स आ सकते हैं, स्पेशली स्पीड और परफॉर्मेंस के वाइज। वो देखते हैं किस तरीके से रहता है यहाँ पे। इसी के तरीके से बात करें तो डुअल नैनो सिम कार्ड को सपोर्ट करता है, डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट देखने को मिल रहा था। पीछे की बात करें तो पीछे का जो पूरा बैक है ये पॉलीकार्बोनेट बैक के साथ आता है और सामने तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 देखने को मिल रहा है। That's it. Side की जो फ्रेम वगैरह सब है सब प्लास्टिक का है। पीछे फिंगरप्रिंट स्कैनर, लेकिन उसकी पोजीशन जो रहती है ना मुझे यहाँ पे थोड़ी सी ऊपर लगी, यानी कि अगर थोड़ा सा नीचे होता ना तो हाथ में पकड़ने में कंफर्टेबली वो ग्रिप बनती और पीछे आता। अभी थोड़ा सा उन्होंने ऊपर कर दिया, शायद डिजाइन वगैरह के कारण, जो कैमरा हम के साथ जो डिजाइन वगैरह बना रहे हैं ना उसके कारण। खैर कैमरास के बारे में बात करें तो एक इंटरेस्टिंग काम इन्होंने यहाँ पे किया, वो है 50 मेगापिक्सल के मेन कैमरा को डाल के, जो कि 50 मेगापिक्सल का f1.8 aperture के साथ मेन कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। मेन कैमरा से इमेजेस आप ठीक ठाक ले सकते हैं, लेकिन मैं कहूंगा कि 10-11 हजार रुपए के प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसे आप एवरेज ही कह सकते हैं, कोई ऐसे हाईलाइटेड रिजल्ट्स नहीं है। अगर सॉफ्टवेयर अपडेट से कुछ परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट डाले, कुछ अपडेट से इसके आईएसपी को इंप्रूव करे या इमेज प्रोसेसिंग इंप्रूव करे, वो यहाँ पे एक बेटर चीज होगी। अभी वो चीज नहीं है इधर, मतलब कि कैमरा मेरी नजर में हार्डवेयर सही दे रहा है, मतलब प्रोसेसर सही है, आपका कैमरा सेंसर सही है, उस हिसाब से रिजल्ट्स थोड़े और बेटर हो सकते थे। कोई अल्ट्रा वाइड वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है। और सामने का सेल्फी कैमरा पांच मेगापिक्सल का मैं कहूंगा वो सिर्फ यहाँ पे सिर्फ उन्होंने नाम के लिए दिया है, वो भी शायद और बेटर हो सकता था। लेकिन देखते हैं किस चीजें रहती है इस फ्यूचर के अंदर। फिलहाल के तौर पे ये कुछ चीजें इसके अंदर। इसके साथ ही और चीजों के बारे में बात करना चाहिए तो डुअल बैंड वाईफाई को सपोर्ट करता है। वहीं बात करें इसके अंदर वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है। सेंसर्स के अंदर बात करें तो इसके अंदर आपको एक्सेलरोमीटर देखने को मिलता है, प्रॉक्सिमिटी है, लेकिन यहाँ पे कोई भी जायरोस्कोप का सेंसर देखने को नहीं मिल रहा है, ना ही यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है मैग्नेटिक सेंसर। यस, ये दो सेंसर्स यहाँ से मिसिंग हो रखे हैं। इसके साथ ही फोर जी वी ओ एल टी को डिवाइस सपोर्ट करता है, वो चीज यहाँ पे सही है। यहाँ पे एफ एम रेडियो का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और ओवरऑल डिवाइस का इन हैंड फील वगैरह के बारे में बात करें तो जितनी बड़ी स्क्रीन के फोन होते हैं बिल्कुल वैसा है, मतलब कि वेट के बारे में बात करें अराउंड 202 ग्राम्स का वेट है और थिकनेस की बात करें तो अराउंड 9.13 mm जो थिकनेस होती है वो इस फोन की यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। तो खैर ये कुछ चीजें यहाँ पे सही देखने को मिल रही हैं। तो अब बात करते हैं इसकी कीमत कितनी है। देखो बात किया तो जो फोन है वो आ रहा है यहाँ पे लगभग दस हजार नौ सौ निन्यानवे यानी कि ग्यारह हजार रुपए का, एक हजार रुपए का ऑफर वगैरह लाके दस हजार में, और दस हजार में आकर आपको एक ऐसा फोन लेना है जिसके अंदर बैटरी अच्छी देखने को मिल रही है, प्रोसेसर अच्छा देखने को मिल रहा है। ये दो चीज अगर आपकी मेजर प्रायोरिटी है, बैटरी प्रोसेसर, आपके लिए इस फोन सही हो सकता है। स्नैपड्रैगन 680 अगर दस हजार में मिल जाए बहुत ही अच्छी डील है। छह हजार एम एच की बैटरी के साथ बहुत ही किलर कॉम्बो है। बैटरी लाइफ तो उसकी बहुत लंबे समय तक आप चला सकते हो, उससे आप निराश नहीं होने वाले थे। ये दो चीजें यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से सॉल्व करी Redmi ने। हालांकि अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन रहेगा कि क्या चीजें इंप्रूव कर सकते थे, तो रहेगा कि कैमरा की परफॉर्मेंस थोड़ी और इंप्रूव की जा सकती थी और जायरो और मैग्नेटिक सेंसर तो डालना चाहिए था, ये बेसिक चीजें होती हैं, वो होता तो एक कंप्लीट ऑलराउंडर पैकेज हो जाता। लेकिन फिलहाल के तौर पे अभी यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ खेल रहा है बैटरी और परफॉर्मेंस के ऊपर। ये कुछ चीजें रहती है, इसके बारे में मैंने आपको सब कुछ बताने की कोशिश करी और अगर आप लेना चाहते हो तो डेफिनेटली आप इस फोन को ले सकते हो। बैटरी और परफॉर्मेंस अगर आपकी प्रायोरिटी है तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। वीडियो पसंद आए लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.